दोस्तो उडिसा में जो ट्रेन एक्सिडेंट हुआ था उसका अब रेस्क्यू ओपरेशन अब पूरा हो गया है और उसमें अब तक 280 लोग मारे जा चुके हैं उडिसा के बालोसर में हुए रेल हादसे के बाद रेस्क्यू ओपरेशन पूरा कर लिया गया है इस काम में NDRF, S SDRF, इस्तानिय पुलिस और सेना के साथ साथ इस्तानिय लोगों ने भी जम कर मदद की अभी तक इस हादसे में 280 लोगों की मौत हो चुकी है साथ ही 900 से जादा लोग घायल हो चुके हैं घायलों को आसपास के कई हस्पतालों में बर्ती करवाया गया है और रिपोर्ट की हम दोस्तों इस हादसे में 400 सो लोगों से जादा की मौत हो चुकी है और कई लोग हजार से भी लोग जादा घायल है तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह एक्सिदेंट कितना ही जादा भेंकर होगा और जिसमें 16 से 17 डब्बे अगर पट्री से उतर जाते हैं तो आप सो सकते हैं कि स्पीड और कितना ही एक्सिदेंट कितना खतरनाक हो सकता है क्योंकि जब यह पट्री से उतरेते हैं सामने मालगारी खड़ी थी तो मालगारी की टकराने की वज़े से इसका एक्सिडेंट और भी जादा भयानक हो गया दोस्तों ये कोई नई बात नहीं है जब ऐसे हाथसे हमें देखने को मिल रहे हैं इंडियन डेलवे में आज से पहले भी बहुत ऐसे हाथसे हुए हैं और एक से बढ़कर एक हाथसे हुए हैं लेकिन प होता ऐसे ही टिकट काउंटर से टिकट लेकर या फिर कुछ ऐसे ही लोग चड़ जाते हैं तो उसमें पर ये पता लगाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है कि कितने लोग होंगे कितने लोगों की मौत हुई है तो ये आंकड़ा दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है दोस्तो आप लोगों का इस बारे में क्या है कहना हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छ लगी तो वीडियो को लाइक शेर जरूर करदें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करते जिससे हमारी हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले